नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ जो आपका सब्जेक्ट है ओसी, इसका वेटेज कितना होता है board exam के अंदर, यानी कि कौन सा लेसन कितने मार्क्स के लिए पूछा जाता है वो हम यहाँ पर समझने वाले हैं, ठीक है। तो चलो फिर हम शुरू करते हैं। अच्छा, इसका फ़ायदा क्या है? तो देखो, अगर आप इसको समझ गए तो आपको समझ आएगा कि हमें कौन से लेसन पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और किस पर कम ध्यान देना चाहिए, किसको हम ऑप्शन में रख सकते हैं और किसे हमें कंपल्सरी करना ही है, वो आपको यहाँ से पता चल जाएगा, ठीक है। तो आ जाइए समझते हैं हमारा सब्जेक्ट क्या है। आप देख सकते हो organisation of commerce and management, कौन सा क्लास है, क्लास ट्वेल्थ, ठीक है। चैप्टर वाइज मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं। यहाँ पर आएगा मार्क्स विथ ऑप्शन, यहाँ पर आएगा मार्क्स विदाउट ऑप्शन। तो चलो देखते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हमारे चैप्टर नंबर वन की। तो देखो हमारा लेसन नंबर वन क्या है, प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, ओके। तो ये कितने मार्क्स का आता है एग्जाम में? तो ये आता है बारह नंबर का। ये है मार्क्स विथ ऑप्शन, यानी कि ऑप्शन के साथ। एंड विदाउट ऑप्शन कितना होगा, सेवन मार्क्स, यानी कि आप यहाँ से ना ये फर्स्ट चैप्टर से सेवन मार्क आप स्कोर कर सकते हो, समझेगी नहीं। उसके बाद हम बात करेंगे सेकेंड चैप्टर की, जो क्या है, फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। अब देखो इसका वेटेज कितना होता है board exam में, पंद्रह मार्क का ये ऑप्शन के साथ पूछा जाता है। और अगर मैं विदाउट ऑप्शन की बात करूं तो बारह नंबर यहाँ पर दिया गया है, यानी कि बारह नंबर आप लोग यहाँ से स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे थर्ड नंबर पे हम बात करेंगे एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट की। तो देखिएगा ये पाँच नंबर का पूछा जाता है और पाँच नंबर कंपलसरी है, यानी ये तो आपको मतलब ये आएगा पाँच नंबर का और पाँच नंबर मतलब इसमें से आप पाँच नंबर स्कोर भी कर सकते हो, ठीक है। यानी कि यहाँ पे कोई ऑप्शन वगैरह नहीं है, ठीक है। तो इसका ही कम वेटेज लग रहा है, फिर भी देखते हैं आगे। फिर हम बात करते हैं बच्चों यहाँ पे most important chapter business services की। देखो इसका वेटेज कितना है board exam में, सत्ताईस नंबर, और यहाँ से आप कितना स्कोर कर सकते हो स्टूडेंट्स, ट्वेंटी मार्क्स। मतलब इस चैप्टर को तो छोड़ना ही नहीं है। अगर आप इस मतलब ये मन में सोच रहे थे कि इस लेसन को छोड़ दिया जाए तो ऐसा मत करना, ये कंपलसरी आपको करना ही है, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से आप लोग कितना नंबर स्कोर कर सकते हो, बीस नंबर यहाँ से आप ला सकते हो, ठीक है। इसीलिए आपको बिजनेस सर्विसेज तो छोड़ना ही नहीं है। चलिए अब हम बात करते हैं अगले लेसन की, जो हमारा क्या है, इमर्जिंग मोड्स ऑफ बिजनेस। तो ये इसका वेटेज कितना है board exam में, तो ये आता है दस नंबर के लिए, और अगर मैं विदाउट ऑप्शन बात करूँ तो सात नंबर, ठीक है। फिर हम बात करते हैं यहाँ पे social responsibilities of business organisation. तो देखो इसका भी सेम है, दस नंबर का वेटेज है और आपको मतलब कितना मार्क्स यहाँ से आप स्कोर कर सकते हो, सात नंबर आप लोग यहाँ से स्कोर कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे कंज्यूमर प्रोटेक्शन की। तो देख लीजिएगा कंज्यूमर प्रोटेक्शन, इसका वेटेज कितना है board exam में, तो ये है मतलब ये आता है सत्रह नंबर का, और इसमें से आपको कितना मार्क्स मिलेगा, सात नंबर मिलेगा, समझे। यानी कि यहाँ पर ऑप्शन के साथ इतने नंबर का आएगा, लेकिन विदाउट ऑप्शन अगर मैं बात करूँ तो कितना आएगा, सात नंबर ही आता है, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पे बात करते हैं आठवें नंबर पे मार्केटिंग की। वैसे ना मुझे इसमें कुछ डाउट लग रहा है, मुझे लगता है गलत टाइपिंग तो मैंने नहीं कर दी, एक बार रुको मैं देखती हूँ, है ना, मिला लेना ज़रूरी है, नहीं तो बाद में फिर सत्रह और सात बिल्कुल सही है। तो ये ऑप्शन के साथ सत्रह नंबर का आएगा और विदाउट ऑप्शन अगर मैं बात करूँ तो ये सात नंबर, मतलब यहाँ से आप सेवन मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम बात करते हैं हमारे लास्ट चैप्टर की, इसका भी वेटेज अच्छा खासा है, देखिएगा इसको भी छोड़ने का मतलब छोड़ने का सोचना ही मत, क्योंकि देखो यहाँ से आप लोग पंद्रह मार्क्स स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो देखो इसको और इसको छोड़ने का तो सवाल ही नहीं उठता, सबसे ज़्यादा वेटेज इसका है हमारा ये बिजनेस सर्विसेज, और उसके बाद सेकेंड नंबर पर कौन आता है, मार्केटिंग। तो इन दोनों को तो बिल्कुल भी मत छोड़ना, कर लेना जरूर, ठीक है। तो मार्क्स विद ऑप्शन कितना आएगा, बीस, एंड विदाउट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो पंद्रह नंबर, ओके। तो इस प्रकार से आप लोगों का टोटल नंबर कितना हो जाता है, मार्क्स विद ऑप्शन 116 और मार्क्स विदाउट ऑप्शन कितना होता है, 80 मार्क्स, ठीक है। समझ में आया? तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं आपको समझ में आया? देखो पहला ये बिजनेस सर्विसेज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से 20 नंबर हम स्कोर कर सकते हैं, और दूसरे नंबर पे इंपॉर्टेंट चैप्टर है हमारा मार्केटिंग, जिसमें से हम 15 मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी सब ये छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं, आप लोग देख सकते हो, इसका कितना 12 मार्क्स, इसमें 7 मार्क्स आप स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे से इसको देख लीजिएगा और उस हिसाब से अपना जो प्लान है वो बनाइए और पढ़ाई कीजिए, ठीक है। कोशिश करो कि आपके मतलब अच्छे से अच्छे नंबर आए board exam में और आपका स्कोर जो है वो काफ़ी अच्छा रहे, तो इस प्रकार से आप कोशिश कीजिएगा, ओके। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो ये आपको कहाँ पर मिल जाएगा, मैं आपको टेलीग्राम चैनल में भी अपलोड करवा दूंगी। हमारा टेलीग्राम चैनल का नाम अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो मैं इसका नाम बोल देती हूँ, आप जाकर के टेलीग्राम में सर्च करोगे ना मिल जाएगा। नाम क्या है, जो हमारे चैनल का नाम है SHALINI J KUSHWAHA, ठीक है, ऑल स्टडी। तो यही आप जा करके टेलीग्राम में सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल में भी मैं ये अपलोड करवा दूंगी। इसके अलावा जो हमारा ऐप है ना एसके क्लास का, मैं लिख करके बता देती हूँ। देखो ये हमारे ऐप का नाम है, यहाँ पर भी मैं अपलोड करवा दूंगी ये पूरी पीडीएफ, तो आप वहाँ से भी ले सकते हो, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल में भी मिल जाएगा, ऐप में भी मिल जाएगा, तो देख लीजिएगा इसको और उस हिसाब से अपना जो प्लान है वो बनाइए और पढ़ाई कीजिए अच्छे से। बाकी कुछ भी डाउट रहता है, कुछ भी आ, मतलब किसी भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ाई कीजिए अच्छे से और board exam नज़दीक आ रहे हैं तो आलसपना बिल्कुल भी मत करना, मेहनत करो तभी तो सफलता मिलेगी, ठीक है। चलिए पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.